Hello दोस्तों, आज मैं नेटफ्लिक्स पर mister mummy नाम की फिल्म देख रहा था and let me tell you very first, it's a crap in capital letters. मैंने इतनी घटिया बॉलीवुड फिल्म सालों में नहीं देखी। I mean seriously, मुझे कोई भी ऐसी फिल्म याद नहीं आ रही जिसे मैं घटिया फिल्म के तौर पर इस चुतियापे से कंपेयर कर पाऊं। हालांकि मैं सलमान भाई की राधे को स्किप कर चुका हूं, बट यस दबंग थ्री से इसे कंपेयर किया जा सकता है। एंड यार मैं अनन्या शर्मा से पर्सनली मिलकर ये पूछना चाहता हूँ कि आपने क्या ऐसा खाया था, ऐसा क्या देख लिया था जो आपको ये कहानी लिखने का आइडिया आया। I mean क्या सोचकर क्या फूंक कर आपने इसे लिखा। स्टोरी के नाम पर, कॉन्सेप्ट के नाम पर यह फिल्म सड़ी हुई टट्टी के समान है, इवन वर्स देन that. यार मेरे पास सही शब्द नहीं है जिससे मैं इस फिल्म की वो वाली बुराई कर सकूं जो ये फिल्म और इसकी महान लेखिका एक्चुअली डिजर्व करती हैं। और ये फिल्म नहीं एक चुतियापा है, एक इरिटेशन है, एक टॉर्चर है और एक महान घटिया फिल्म है। मैं इसे देखने के बाद इसका review ही नहीं करना चाहता था, लेकिन फिर भी मैंने किया, सिर्फ ये सोचकर कि आप लोग वो वाली गलती ना करें जो मैंने की। एंड टू बी ऑनेस्ट, मैंने सोचा था कि यह एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म होगी, तो मैंने इसके बारे में कुछ भी गूगल करे बिना और इसका ट्रेलर देखे बिना ही इसे देखना शुरू कर दिया। और आज मैंने एक्सपीरियंस की एक महान फिल्म, इतनी महान कि इसकी तारीफ करने के लिए भी मेरे पास शब्द कम है, क्योंकि मैं अपने घर में बैठकर वो शब्द नहीं बोल सकता जो यह फिल्म एक्चुअली डिजर्व करती है। मतलब यहाँ पर इसकी महान लेखिका ने भगवान के मास्टर प्लान की बत्ती बनाकर अपने ही beep beep I mean what लगा दी। हालांकि उस कचरे को, उस चुतियापे को जस्टिफाई करने के लिए उन्होंने एंड में यहाँ पर एक ट्विस्ट ऐड किया है और एंड में एक फैक्ट भी दे दिया है कि ऐसा कैसे हो सकता है। सो, यहाँ पर इस फिल्म में कुछ भी अच्छा कहने जैसा नहीं है। I mean मैं सीधा सीधा पॉइंट पर ही आ जाता हूँ। इस फिल्म में ना तो कॉमेडी अच्छी है, ना एक्टिंग, ना कहानी, ना कॉन्सेप्ट, ना प्रेजेंटेशन, ना एग्जीक्यूशन, ना ही यहाँ पर मांस मसाला है, ना डेप्थ है, ना जरा भी पोटेंशियल है और ना ही ट्रीटमेंट है। मतलब कुछ भी नहीं है और जो कुछ भी है वो डिस्गस्टिंग है। I mean मैं तो इसे देखने के दौरान हमेशा यही सोच रहा था कि पहले तो ये सब हुआ कैसे, I mean ये होने का रास्ता क्या था और जो कुछ हुआ भी वो अब बाहर कैसे आएगा, कौन सा रास्ता बनाकर वो अब बाहर निकलेगा। स्टोरी फोकस्ड है बच्चों से नफरत करने वाले अमोल पर, जिसे एक दिन पता चलता है कि उसकी बीबी के साथ ही साथ वो भी प्रेग्नेंट है। That's it. मैं इसे ज्यादा डिटेल में नहीं जा सकता। कहने को ये कुछ नया जैसा तो हो सकता है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि तालाब में लौटने वाली भैंस पर आप एक फिल्म बना दो या फिर एक्शन फिल्म के नाम पर आप दो बैलों की लड़ाई पर फिल्म बनाकर थिएटर में रिलीज कर दो। I mean fresh तो वो भी होगा ना, क्योंकि ऑडियंस ने लीड रोल में भैंस को या फिर बैल को तो कभी भी कहीं भी नहीं देखा होगा। सो इन शॉर्ट फिल्म में एंजॉय करने जैसा, एंटरटेनिंग जैसा कुछ भी नहीं है और मैं इस चुतियाबे में कहीं पर भी इन्वेस्ट ही नहीं हो पाया। जब यहाँ पर वो चीज रिवील होती है वहीं से ये फिल्म मुझे हेडेक देने और इरिटेट करने लग गई थी। एंड जब फिल्म का कॉन्सेप्ट ही घटिया है, प्लॉट ही बकवास है, तो फिर यहाँ पर कुछ भी अच्छा कैसे हो सकता है। और यहाँ पर इतनी इरिटेशन कम थी कि बोल कफारा जैसे ग्रेट गाने का रिक्रिएटेड वर्जन भी यहाँ पर डाला गया है। I mean मैं इस फिल्म को एक दफा और झेल सकता हूँ, बट जुबिन नौटियाल के उस घटिया गाने को एक बार भी बर्दाश्त करना मुश्किल है।
मतलब वो गाना अपने आप में एक टॉर्चर है, इरिटेशन है, थर्ड डिग्री है, जिसको सुनने के बाद कोई भी अपराधी कुछ भी बोल देगा, कुछ भी कबूल कर लेगा, इवन वो फांसी की सजा भी कबूल कर लेगा। सो जैसा कि मैंने कहा, फिल्म में कुछ भी नहीं है, किसी भी चीज किसी भी एलिमेंट के बारे में बात करने की कोई जरूरत नहीं है। जो कुछ भी यहाँ पर है सब कुछ ही घटिया है एंड फिल्म का स्क्रीन प्ले, राइटिंग, ड्रामा सब कुछ ही वाहियात है। और यहाँ पर एक सिंगल शॉट, एक सिंगल सीन, एक सिंगल डायलॉग भी ऐसा नहीं है जो मुझे जरा भी अच्छा लगा हो। और यहाँ पर जो गाने हैं वो एक से बढ़कर एक बकवास है, वाहियात है। मुझे यहाँ पर सारे ही गाने स्किप करने पड़े और उतना ही घटिया इसका बैकग्राउंड स्कोर भी है। एंड रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा ने इस फिल्म को साइन करके खुद के ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने क्या सोचकर इस प्लॉट के लिए हाँ कर दी। जरूर उन्होंने सिर्फ ये सोचकर यह फिल्म साइन करी होगी कि जो मिले वही कर लो, क्योंकि हाउसफुल के बाद तो रितेश के हाथ कोई भी फिल्म नहीं आई है और जेनेलिया को तो मैंने सालों से फिल्मों में नहीं देखा। सो रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा ने बहुत ही घटिया एक्टिंग की है और बाकी के जो एक्टर्स यहाँ पर हैं वो भी बकवास और घटिया ही लगे हैं। हालांकि महेश मांजरेकर का कैरेक्टर इंटरेस्टिंग है और वो कुछ हद तक ठीक भी लगे हैं। सो दोस्तों, मैं इससे ज्यादा इस कचरे के ढेर के बारे में और कुछ भी बात नहीं करना चाहता, तो अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए आप इस फिल्म को स्किप ही करें तो आपके लिए अच्छा होगा और इसे भूल कर भी न देखें, क्योंकि घटिया फिल्मों की रेस में यह ऑस्कर जीतकर आ सकती है। So it's obvious, zero stars, that's my rating for Mister Mummy. मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये फिल्म mister mummy देखी है तो मुझे नीचे लिखकर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like, share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। चलिए, it's the moment for me to say tata.